नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपकी यूटूज पैनल बीडिपी इंवेस्मेंट में और आज की स्वीडिय में हम बात करने वाले हैं मौर्फैन लेबोरेटरिस के उपर फार्मा सेक्टर का ये स्टॉक जहां पर जबर जस्ट ब्रेकाउट आया है दोस्तो वॉलियू और कैसा है इस वीडियो के अंदर चल्चा करेंगे लेंटी फाइनास दोस्तों कंटिनियूस अपसाइड मुमेंटम आ रहा है और आज आज बहुत बड़ा ब्रेकाउट है तो आप ज़रूर से देख लेना अब बात करेंगे मौर्फैन लेबोरेटरिस लिमिडेड के उपर मौर्फैन लेब जो एनसी का कोड है और आज 9.35% का अपसाइड मुमेंटम आया है 30.40 रुपिस का क्लोज आया है प्लस 2.60 रुपिस का अपसाइड मुमेंटम है पिछले 5 दिनों में अगर कारोबार देखा जाय तो 11% का अपसाइड मुमेंटम है और एक मन्त के अंदर 12% क का अपसाइड मुमेंटम में पिछले एक साल में अगर मुमेंटम देखे तो नेगाटिव है पुरा फार्मा शक्तर में ज्याधा तर नेगेटिविटि दिख रही है यहाँ पैह भी दोस्तो बहुत ही जादे नेगेटिविटिष नहीं तो नहीं हाई लेवल बन सकते गी न पहले तो समझते मौर्फन लेबरेटरी करते क्या है दोस्तो जो है उसका रेवन्यू जो बहुत ही बढ़िया मैनिफेक्टर है फर ग्लुकोमिटर और दोस्तो जब आपको याद होगा करोन आया था तब जो जो बलड का दोस्तो जो आप देख सकते है कि पल्स ऑक्सिमिटर ज यहां पर दुस्तों जिनरेक्स सेग्मेंट है, होंग डाइनुस्टी सेग्मेंट है, ओटीस एंड हिल्थ केर प्रोडक्स से हाई क्वालिटी जिनरेक्स मेडिसीन है, तो बहुत यह बढ़िया कारोबार करती है, कंपनी के पास दुस्तों, यूएस एफडी है, एपरूड है, दोस्तों है, अगर बात करें कोवीड के नियूस की, तो दोस्तों कोवीड में कुछ ज्यादा अपसायर मोमेंटम नहीं है, 120 न्यू कोवीड इंट्रेक्शन आये है, तो एक थोड़े से दोस्तों, बट एक्टिव के से जो काफी डाउंसेड है, फंडामेंटल के उपर नज अगर यहां पर नजर डालोगे, तो आपको समझ में आएगा, सेल्स जो था, दूस्तों हमने डिसकस किया था, कि सेल्स जो था, उसमें दूस्तों बड़ोती आई थी, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्टिंग इस कंपनी का बड़ा प्रॉब्लेमेटिक रहा है, अगर यह कंपनी ने पर्फॉब्लेमेंस नहीं किया है, लास्ट एक साल में, तब देखेंगे, मार्च दोज़ाटि बाइस से लेके, मार्च दोज़ाटिविस में, उपरेटिंग प्रॉफिट मार्चिंग इस सिंगल डिजिट में है, बट यहां पर देखेंगे, डेबल में उसने इंप्रॉब्मेंट आएगा, आपको सेल्स में इंप्रॉब्मेंट आता ही रहता है, तो यह जो स्काय रॉकेट हो जाएगा, दोस्तों पहले आप देखेंगे, जो एपियस आता था, वो बहुत दी बड़ा पार्टल रिजर्ट में आधा था, प्रॉफिट और ल यह जो पहली बार ऐसा हुआ है, पुरी जिनगी में तो दोस्तों स्टॉक ने रिवन्यू जो एठोड़ा सा डिकलाइन किया है, मार्ट बोजर्ट एबीस में, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन लाइफटाइम लोगे आग पास चल रहा है, और जो प्रॉफिट है वो भी 30 नहीं करोगा है, अगर दोस्तों नेक्स्ट यर में यहाँ पे सुधारा आएगा, अच्छा हो सकता है, दोस्तों अच्छा मुमेंटम आ सकता है, और साथो साथ मार्गें में भी उच्छाला आएगा, तो दोस्तों यह इस्टॉक में रिडेटिंग की संभावना बह आएगा, तो यहाँ पर कुछ समझ में आएगा, शेर होल्डिंग पेटन जहाँ पे प्रमोटर के पास होल्डिंग है, 38.02 बीच में दोस्तों 36.74 परसंट का होल्डिंग का, उसके बाद कमगी ने बढ़ाया, बढ़ाया होल्डिंग और 38.02 गया है, एफाय की बात करें, तो 2020 के मुकाबले, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा होल्डिंग आप बोल सकते, अगर बड़े पब्लिक होल्डर की बात की जाए, तो आप देख सकते है, पीनफोल ओवर्सिस के पास 7.54 परसंट का होल्डिंग है, यहाँ पे आप देखेंगे, दामुदर अकरवालदी के पास 1.26 है, और मॉर्फन लेबरेटरिस के पास 1.0 पर परसंट का फोल्डिंग है, अब आजाते हैं दोस्तो चार्ड के उपर और जहाँ पे क्या रिस्क रिवर्ड बन सकता है, उसके उपर हम चर्चा बेरेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने दोस्तो मन्थली चार्ड सिलेक किया है, एक केंडल, एक मंद का है, लाइफ टाइम लो को टार्ड कनेक किया है, लाइफ टाइम हाई से दोस्तों, बहुत ही बड़ा व्यू है, दोस्तों यह लाइफ टाइम लो जो हमने कंसीडर किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते है, लाइफ लाइट हो है, 2011 का और लाइफ टाइम हाई जो बना था दोस्तों 2020 में तब हमने यह रेली पुरी कवर कही थी एक मंत्री अब यहां पे जो 61.8% का फिबो नाचे रिट्रेस्मेंट 30.30 का है उसके बाद 38.80 का रिट्रेस्मेंट आधा है लेवल 50% का 38.2% का 47 है अब यहां पे आप देखेंगे कि जब पिछली बार यह लेवल को नीचे आ गया था दोस्तों 61.8% के रिट्रेस्मेंट को उसको जब उसको क्रॉस किया था तो यह श्टॉक 50 रुपेज तक के लेवल चुआ था अब पिछले 3-4 क्वार्टर में देखेंगे मंध में तो उसी के आजपास कारोबार कर रहा था फोड़ विकली में और नजबिक जाने की कोसिस करते हैं तो आपको और आइडिया आएगा दोस्तों कि यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही इसको क्रॉस किया विकली चाट के उपर एक विक बहुत बढ़ा तीजी राज दूसरे विक हाई बना फिर नीचे आ गया और फिर आपस से नीचे आया है अब चलते हैं दोस्तों यहां पर देखेंगे कि यह विक में वालियूम में देखें जबर जस उचालाया है पिचली बार जोês कि जब रिचस उचलाया था जब लेबल तोड़ दिया फिर भागा था तो यहां पर possibility है कि कल और भागने की कोसिस करेगा जब तक 30.30 के लेवल के उपर hold करता है तो यहां पर बाग दोड़ मची रहेगी यहां पर देखेंगे आज भी volume में काफी अच्छी तेजी यहां पर द अब दोस्तों भड़ी तीजी बन सकती है बरना दोस्तों यहां से नीचे भी जाने के चांसे से अब और एक हम इंडिकेटर एड कर लेते हैं जिसका नाम है relative strength index और उसका लेवल क्या बोल रहा है उसको भी थोड़ा समझ लेते हैं तो RSI हमारे सामने आ गया है और RSI यहां प देखने वाला होगा market भी lifetime high के उपर चल रहा है तो यहां पर अगर यहां पर री rating का current है तो यहां पर दोस्तों लेवल को hold करेगा 30 का और हमें नए लेवल 38 तक को देखने को मैं सकते हैं यह सारे मेरे personal view है कोई recommendation नहीं है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए मिलते है नेक्स टूडियो में धने बाद और अभी तक आपने एंजल में डिमेट अकाउंट उपन कर सकते लिंक डिस्क्रिशन बॉक्स में डाले हुए है अगर आपको कोई stock के उपर दोस्तों जानकारी चाहिए और पूरा analysis चाहिए तो आप मुझे comment section म डाल सकते तो दोस्तों में नेक्स टूडियो में उसका analysis करने की जरूर से कोसिस करूंगा thank you thank you very much दोस्तों धन्यवाग